हाय फ्रेंड, मैं हूं सुमन, आप लोग देख रहे हैं DIGITAL KNOWLEDGE। आज हम लोग समझेंगे cPanel के अंदर किस तरह से डोमेन के अकॉर्डिंग बिजनेस मेल क्रिएट करते हैं। तो cPanel लॉगिन करने के बाद हम लोग इधर पे देखेंगे ईमेल, ईमेल अकाउंट में जाएंगे और इधर में क्लिक करेंगे क्रिएट के ऊपर। फिर आपकी जिस डोमेन से आपको ईमेल क्रिएट करना है उसी डोमेन को आपको सिलेक्ट करना होगा। मान लीजिए मुझे Gangasagar tourism dot co dot in इसी ईमेल के ऊपर एक इन्फो वाला बिजनेस ईमेल हमको बनाना है। तो सिंपली इधर पे आपको डालना होगा इन्फो या इंक्वायरी या बुकिंग या आपका कोई नाम दे के बनाना हो वो सामने वाला इधर पे डाल दीजिएगा, तो डिफ़ॉल्ट वो डोमेन आ जाएगा। फिर इधर पे आपको पासवर्ड डालना होगा, जैसे कि मैं इधर पे पासवर्ड डाल लेता हूँ और इसको कर देता हूँ अनलिमिटेड और कर देते हैं इसको क्रिएट। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं info at the rate holiday Gangasagar tourism dot co dot in मेरा ईमेल बन गया है। अभी क्या करना होता है, मान लीजिए ये आपका बिजनेस ईमेल बन गया है। अभी इस मेल में अगर कोई मेल करेगा info at the rate Gangasagar tourism dot co dot in में सामने वाला कोई अगर मेल करेगा तो आपकी जीमेल में ये फॉरवर्ड होके आना चाहिए। मतलब इसमें अगर मेल करेगा तो जीमेल में वो इसमें भी आएगा, उसी सेम मेल आपकी जीमेल में भी आ जाएगा। तो उसको कहते हैं फॉरवर्डर। किस तरह से ईमेल फॉरवर्ड करते हैं, सिंपली उसी सेम प्रोसेस में आप इधर पे आएंगे, ईमेल अकाउंट, फिर आएगा आपका फॉरवर्ड, फॉरवर्ड करके ये ऑप्शन मिलेगा, फिर इधर पे आपको क्लिक करना होगा ऐड फॉरवर्ड। फिर इधर पे मतलब जिस ईमेल में आपको फॉरवर्ड करना है उसी ईमेल को इधर पे सिलेक्ट करना होगा। इन्फो डाल देना है इधर पे इन्फो, फिर आपको इधर पे गंगा सागर टूरिज्म इसको फॉरवर्ड करना है आपकी जीमेल में। अब जो जीमेल होगा इधर पे आप डाल दीजिएगा, फिर इधर पे कर देंगे ऐड फॉरवर्ड। ये सबको हमको आपको जाना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, सिंपली इधर पे क्लिक करना हो ऐड फॉरवर्ड। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं इधर पे लिखा हुआ है all email send to info at the rate Gangasagar tourism dot co dot in will now be copied to, same copy आपका जाएगा Suman Nayak twenty six at the rate Gmail dot com पे। तो इस तरह से आप लोग आपकी बिजनेस ईमेल क्लिक करके, अ, क्रिएट करके जीमेल में फॉरवर्ड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। वीडियो देख के अगर आपको थोड़ा भी हेल्प हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।